चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, ध्यान दीजिएगा बोर्ड पे, और टेक्निकल चैप्टर भी बोलूँगा मैं, और हाईली मार्क्स का क्वेश्चन आना तय रहता है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी करवाना था मुझे, लेकिन काफ़ी सारे बच्चे कह रहे थे कि अभी इंटरनल है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी दो दिन का चैप्टर था, मैंने सोचा वो ख़त्म कर दें, लेकिन कुछ बच्चे कह रहे हैं इंटरनल है, कॉलेज में कोई टेस्ट है या फिर कुछ भी है, व्हाट असाइनमेंट हो, तो इस वजह से पहले ये वाला चैप्टर पिक कर लिया। ध्यान रखिएगा ये चैप्टर थोड़ा सा लेंदी जा सकता है क्योंकि सवाल भी ज़्यादा है, क्वेश्चन भी ज़्यादा है, कॉन्सेप्ट भी ज़्यादा है इसके अंदर, ठीक है ना। इस चैप्टर को पहले हम समझ लेते हैं कि सर ये चैप्टर है क्या और क्या सीखने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। बड़ी सिंपल सी बात है, देखो चैप्टर का नाम आप देख रहे हो, सबसे पहले वर्ड है कैपिटल। एक तो एफएम में ना हर जगह कैपिटल का मतलब बदल जाता है। इससे पहले हमने कैपिटल का मतलब क्या पढ़ा था? इससे पहले हमने पढ़ा था सर कैपिटल का मतलब होता है हमारा equity share capital, preference share capital. Twelfth standard तक तो यही पढ़ा था, सेकेंड ईयर में भी यही पढ़ा था अकाउंट्स के अंदर, लेकिन एफएम में एक और बातें जोड़ दी गई, डेप्ट को। ये कैपिटल है सर, ये लाइबिलिटी साइड है। ये कौन सी साइड है? आपको पता है क्या लाइबिलिटी के बाद हमारा दूसरा साइड क्या होता है? एसेट्स भी होता है। और एसेट्स के अंदर बड़े सारे कैटेगरी के एसेट्स होते हैं, जैसे कि fix assets, current assets and investment. तो जो फिक्स एसेट्स होता है ना, इसको पता है हम क्या बोलते हैं? इसको हम कैपिटल एसेट के नाम से भी जानते हैं, इस बात का ध्यान रखना। इसको हम कैपिटल एसेट, करंट एसेट्स के नहीं, फिक्स एसेट्स को हम कैपिटल एसेट्स। क्यों सर? क्योंकि ये वाला ज्यादा से ज्यादा पैसा देख रहे हो ना, ये डिबेंचर विबेंचर प्रेफरेंस शेयर का, ये ज्यादा से ज्यादा पैसा हमारा इन्वेस्टमेंट जो होता है ना वो इसी में हुआ होता है। यानी इस एसेट्स पैसे को इकट्ठा किया हमने यहाँ से और हमने क्या करा, फिक्स एसेट्स खरीद लिए। तो सर ये एसेट्स तो है लेकिन कैपिटल से खरीदा जाता है ज्यादा से ज्यादा, इसलिए हम इसको नाम देते हैं कैपिटल एसेट्स भी। समझ में आई बात आपको? तो सर यहाँ पे कैपिटल का मतलब क्या है वो देखते हैं। पहले पहले चैप्टर का थीम देखेंगे। यहाँ कैपिटल का मतलब है यहाँ एसेट से, यानी जो कैपिटल है वो कौन सा एसेट है सर? अब मैंने बताया सर यहाँ कैपिटल एसेट की बात हो रही है, तो आप समझ जाओगे कौन सा एसेट्स हो रहा होगी बात यहाँ पे, फिक्स एसेट्स। यहाँ पे बात चल रही है सर फिक्स एसेट्स की। पहली बात तो हम पहले कैपिटल को डिफाइन कर लें। अब मेरा क्वेश्चन होता है सर फिक्स एसेट्स क्या होता है? तो फिक्स एसेट्स में आता है प्लांट एंड मशीनरी।
व्हाटएवर कुछ भी नाम कह लो, कुछ बच्चे बोलते हैं सिर्फ प्लांट, कुछ प्लांट एंड मशीनरी। और क्या होता है सर इसमें? और होता है इसमें बिल्डिंग। हालांकि होता बहुत है, लेकिन जो जनरली हमारे एकदम से क्विकली याद रहता है सर, इसे बोलते हैं कैपिटल एसेट्स हम तो। और क्या होता है सर? फर्नीचर। और क्या हो सकता है, किसी को याद है? इन्वेस्टमेंट में फिक्स एसेट्स की बात कर रहा हूं। बच्चे कह रहे हैं सर वॉइस जो है बफर हो रही है। एक बार ठीक है मैं दोबारा चेक करूं। अब देखिए ठीक है या नहीं है, फिर मैं दोबारा कनेक्ट कर देता हूं माइक को, शायद मैं भी हो रही हूं। अब देखिए, अब क्लियर आ रही है क्या? बच्चे ने पेटेंट्स कहा, रेंट कहा, क्लियर आ रही है? वॉइस में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अगर वॉइस दिक्कत होगी तो फिर मैं कैसे डिलीवर कर पाऊंगा, है ना। ट्रेडमार्क, डिबेंचर भी बोला बच्चों ने, गुडविल। अरे भैया वॉइस बताइए, आप एसेट्स बता रहे हैं। हाँ ठीक है, वॉइस ठीक है। इतने सारे एसेट्स बता दिए, गुडविल, ट्रेडमार्क, सर ये फिक्स एसेट्स है। बिल्कुल सही बता रहे हैं आपके, किसी भी उसके ऊपर मुझे एक परसेंट डाउट नहीं है, मुझे पता है आप सभी ने जवाब दिया। लेकिन सर हम इस चैप्टर के अंदर ना तो बिल्डिंग वाले फिक्स एसेट्स के बारे में देखेंगे, ना फर्नीचर वाले फिक्स एसेट्स के बारे में देखेंगे। और भी बच्चों ने बताया goodwill, debenture, non current investment, और भी बड़ी सारी चीजें बताएं। हम यहाँ पे सिर्फ समझेंगे प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर की कहानी। सर ऐसा क्यों, प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर क्यों कहानी बनेगी? चैप्टर का नाम है कैपिटल, कैपिटल का मतलब एसेट्स, एसेट्स का मतलब फिक्स एसेट्स, फिक्स एसेट्स का मतलब हम प्लांट एंड मशीनरी से रिलेटेड बात करेंगे। पहले तो यहां पे समझ गए हम, और बाकी एसेट्स की बात नहीं करेंगे। अब बजटिंग का मतलब क्या होता है सर? प्लानिंग। सिंपल सी बात कहूं ना साधारण शब्दों में, तो बजटिंग का मतलब, मैंने बोला भैया बजट बना लो, पार्टी करनी है, तो आप प्लानिंग ही तो करोगे। मैंने कहा बजट बना लो, पार्टी करनी है, बजट बना लो, आपको आगे फर्दर स्टडी करनी है अच्छी, तो क्या करोगे? प्लानिंग करोगे। अच्छा बजट बनाना है तो थोड़े पैसे इधर से आएंगे, थोड़े पैसे इधर से आएंगे, यहाँ इन्वेस्ट करेंगे, यहाँ पे करेंगे खर्चा, ये तो प्लानिंग। तो बजटिंग का मतलब क्या? प्लानिंग। तो सर इसमें एसेट्स का प्लानिंग से क्या मतलब है? अब यहां पे हमें प्लांट एंड मशीनरी के लिए प्लानिंग करना है कि हम इसे बाय करें या फिर not bye.
यानी आपसे एग्जामिनर एक प्लांट एंड मशीनरी देगा और उसके डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन देगा और उस सिचुएशन में पूछ लेगा कि भैया ये मशीनरी खरीदोगे या नहीं खरीदोगे, आप क्या करिए कमेंट। तो खरीदोगे या नहीं खरीदोगे ये तो प्लान, तो चैप्टर का नाम पड़ गया हमारा capital budgeting. तो सबसे पहले नाम क्लियर होना बहुत जरूरी है। इस चैप्टर को अलग-अलग तरीके से पढ़ा जाता है, अलग-अलग पार्ट्स में मैंने तोड़े हुए हैं, अलग-अलग टॉपिक में। एक होता है हमारा टेक्निक और एक होता है हमारा इसके अंदर बेसिकली इनफ्लो और आउटफ्लो की बात होती है। मैं पूरे चैप्टर को कहीं भी, कई हर बच्चे का देखिए पढ़ने का और हर टीचर का अपने पढ़ाने का अपना अलग-अलग तरीका होता है। वो इस चैप्टर को दो पार्ट में बहुत सारे टीचर और किताबों में स्पेशली ये दो पार्ट में तोड़ के दिया गया है। एक जगह पे सिंपल capital budgeting और एक जगह पे capital budgeting टेक्निक के नाम से है। समझे बात? मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जानता हूँ सर, हम मैं आपको सिखाऊँगा capital budgeting, that's it. मैं सिर्फ आपको सिखाने वाला हूँ capital budgeting. क्या टेक्निक और क्या प्लानिंग एक बार मैं समझा देता हूँ। सर एसेट्स को, प्लांट एंड मशीनरी को आपको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये डिसाइड पता है कैसे होता है? मान लेते हैं आपने एक मशीनरी खरीदा, आपने एक मशीनरी खरीदा और ये मशीनरी खरीदा एक लाख रुपए का। तो सर मशीनरी का काम क्या होता है बेसिकली बताओ? प्रोडक्शन करना, मैन्युफैक्चरिंग करना, है ना, यही तो काम होता है मशीनरी का। अब जो मशीन आपने एक लाख का खरीदा और इस मशीन की कोई लाइफ होगी या नहीं होगी, मुझे हाँ या ना में जवाब दीजिए। कोई भी जब हम एसेट्स खरीदते हैं तो क्या उसकी कोई लाइफ होती भी है या नहीं होती? होती है, दस साल, पांच साल, चार साल, उसके बाद वो स्क्रैप में चला जाता है। तो सर इस मशीनरी की लाइफ मैंने बताया कि इस मशीनरी की लाइफ सपोज करते हैं कि पांच साल है, और आप इस मशीनरी को लगाने के बाद एनुअली आप सिर्फ और सिर्फ मान लेते हैं कि अठारह हजार रुपए अर्निंग कर पाएँगे। मैं सिंपल जनरल सी बात कर रहा हूं, आपका देखता हूं दिमाग आप कहां तक सोच रहे हो। मैंने क्या कहा सर, एक मशीन खरीदी एक लाख की, जिसकी मशीन की लाइफ, मशीनरी की लाइफ कितनी है, पांच साल है, और इस मशीनरी से हर साल की कमाई कितनी होने वाली है। तो आपको डिसीजन लेना है कि आपको ये मशीनरी शुड बाय और रिजेक्ट। तो आप बताओ क्या, कुछ बच्चों ने, जो बच्चे ऑफलाइन है उन्होंने कहा रिजेक्ट, ऑनलाइन वाले बच्चों ने क्या कहा देखते हैं कि मशीनरी शुड बी बाय और रिजेक्ट, बताइए।
क्वेश्चन समझ में आया आपको? सभी बच्चे कह रहे हैं रिजेक्ट, जीतू, कार्तिक, आ, कुछ बच्चे बाय भी कह रहे हैं, सचिन रिजेक्ट। ज्यादा से ज्यादा बच्चों का कहना है रिजेक्ट। सर रिजेक्ट क्यों? आपने एक छोटा सा अंदाजा लगाया टेंटेटिवली कि सर अठारह हजार की कमाई होगी, पांच साल ही कमा पाएंगे, उसके बाद तो मशीन कमाई तो हमारी कितनी होगी, और खर्चा हम कर बैठे एक लाख, यही अंदाजा लगाए ना, तो मशीनरी को क्या करेंगे, रिजेक्ट। यानी आप समझ पा रहे हो आपको एक मशीनरी की कीमत कितनी है ये एग्जामिनर देने वाला है, और इस मशीनरी से कमाई कितनी होगी ये भी एग्जामिनर आपको देगा। आप दोनों को कंपेयर करेंगे, कंपेयर करके आप डिसीजन लेंगे, और जिस समझदारी से अभी आपने मुझे बताया कि इसको रिजेक्ट करिए, ऐसा ही आने वाले क्वेश्चन में भी आपको बताना है। सिंपल सी बात है। तो इस क्वेश्चन में क्या है, टेक्निक capital budgeting, यानी ये क्या है कैपिटल, और बजटिंग के हिसाब से ये हम बजट में नहीं फिट हो रहा, इसे क्या कर देंगे हम, रिजेक्ट कर देंगे। ठीक है, आगे डिटेल में भी डिस्कशन करेंगे सर। कुछ बच्चों को थोड़ी बहुत पहले से नॉलेज हो तो वो मन में सोच रहे होंगे सर वो फ्यूचर वैल्यू है, स्क्रैप भी तो मिलेगा, डेप्रीशिएशन भी, तो मैं सारी बातें करूंगा वो सारी धीरे धीरे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो अठारह हजार की इनकम है ना, हमें ये निकालना सीखना होगा पहले तो। अठारह हजार रुपए की इनकम को निकालना सीखना होगा पहले। यानी सर हमें सेल्स दे देगा, हमें वेरिएबल कॉस्ट दे देगा, हमें फिक्स कॉस्ट दे देगा, और इन सभी को हम माइनस प्लस जब करेंगे तब हम निकाल पाएंगे हमारा क्या, कितना हमारा पैसा एक साल में कमाया जाएगा। अब ऐसा भी हो सकता है सर एक साल में अठारह हजार कमाई, दूसरे में उन्नीस, तीसरे में सोलह, यानी या तो कांस्टेंट इनकम हो सकता है हर साल में, या फिर आपका इनकम क्या हो सकता है डिफरेंट डिफरेंट ईच ईयर। समझ रहे हो? ठीक है। तो सर इस मशीनरी के हिसाब से एग्जांपल से आपको थोड़ा बहुत आइडिया लगा होगा कि सर इस टॉपिक के अंदर हम क्या करेंगे। चैप्टर क्या है सर? सिंपल सी बात है, चैप्टर है हमारा capital budgeting. कैपिटल का मतलब यहाँ एसेट से है, और एसेट्स में भी कौन सा एसेट्स? फिक्स एसेट्स। और यहाँ पे फिक्स एसेट्स में भी किस एसेट्स पे सारे डिस्कशन करेंगे? Plant and machinery. यहाँ पे हम ये देखेंगे should plant and machinery buy और not. Bye करने के साथ साथ रिप्लेस भी करें या नहीं करें ये भी देखा जाएगा। तो हमें एसेट्स को रिप्लेस करना है या नहीं करना, that is a budgeting. Basically budget का मतलब हम पैसे भाई मशीनरी में लगा दें या पुरानी मशीनरी को रिपेयर करके चला लें, वो बेहतर रहेगा, ये सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें सीखना होगा कि पैसा एक मशीनरी से कितना जनरेट किया जा रहा है वो कैसे। तो चलिए हम देखते हैं किसी भी मशीनरी से क्या पैसा जनरेट होगा उसके ऊपर बात करते हैं।
यानी जो पैसा आएगा ना, यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको समझना होगा सर, प्रॉफिट जो होता है ना not equal to cash inflow. ध्यान दीजिए, जो प्रॉफिट होगा ना नॉट इक्वल टू इनफ्लो, जो प्रॉफिट है ना वो इनफ्लो के बराबर कभी भी नहीं होता। इस पे पहले हमें समझना होगा, तब हम आगे चलेंगे, क्योंकि जितने पैसे मेरे पॉकेट के अंदर है उतना ही मुझे कैश रिसीव हुआ होगा, ऐसा कभी नहीं होता। पॉसिबिलिटी है कि मेरे जेब में सौ रुपए है लेकिन कैश मेरे पास डेढ़ सौ आया हो सामान बेचने के बाद। पॉसिबिलिटी है कि मेरे पास सौ रुपए हो और मेरे पास कैश सिर्फ पचास रुपए ही आया हो, दोनों पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो सर सबसे पहले आपको ये चीज बिल्कुल समझना है कि सर प्रॉफिट कभी भी कैश इनफ्लो के बराबर नहीं होता। और इसी बात को समझाने के लिए तो आपका फोर्थ सेमेस्टर में एक चैप्टर क्या एक चैप्टर बन गया कैश फ्लो स्टेटमेंट। यहां पे आपको मैं क्या समझाना चाहता हूं, अगेन वही चीज, एक इनकम स्टेटमेंट बना लेते हैं सिंपल। मैं आपको अब निकालना सिखाने वाला हूं, क्या निकालना सीखेंगे, इनफ्लो कैसे निकाला जाता है। ठीक है, हम सीखने वाले हैं कि इनफ्लो कैसे निकाला जाता है। यहां रख देते हैं पर्टिकुलर और यहां रख देते हैं अमाउंट, और यहां सीख रहे हैं कैश इनफ्लो। ठीक है ना, कैश इनफ्लो कैसे निकाला जाता है। या एक काम करता हूं, मैं सोचता हूं कि इस चैप्टर को जब हम कर ही रहे हैं तो क्यों ना हम बहुत अच्छे तरीके से करें, है ना। तो मैं पहले आपको प्रॉफिट निकालना सिखा दूंगा, फिर इनफ्लो, फिर आप कंपेयर करोगे तो अच्छे से समझ में आएगा। पहले हम निकाल रहे हैं यहाँ पे क्या, प्रॉफिट। सर प्रॉफिट कैसे, मैंने मान लो आपको सेल्स दिया, सेल्स आपका है मान लेते हैं एक लाख रुपए का, ये रुपीस मेरा अजम्पशन है, माइनस में मैंने कहा वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट है एट्टी परसेंट, ज्यादा कर दिया मैंने परसेंटेज, सिक्सटी कर देते हैं क्योंकि और भी चीजें हैं ना। वेरिएबल कॉस्ट सिक्सटी परसेंट, तो ये क्या आ जाएगा साठ हजार, माइनस फिक्स कॉस्ट मैंने आपको दे दिया दस हजार। तो सर इसको क्या कहते हैं हम, और भी चीजें लेते हैं रुको। मैंने कहा जी मेरे पास एक मशीनरी है, मेरे पास मशीनरी है और मशीनरी है मेरे पास एक लाख रुपए का, और सर इसके ऊपर डेप्रीशिएशन जो लगेगा टेन परसेंट के हिसाब से क्या लगेगा, डेप्रीशिएशन लगेगा, और टैक्स रेट जो है टेन परसेंट के हिसाब से डेप्रीशिएशन लगेगा, और जो टैक्स रेट है ना हमारा, वो टैक्स रेट भी दे देते हैं। चलो टैक्स है पचास परसेंट, सब कुछ सिंपल सिंपल लिया है सर। फिक्स कॉस्ट के बाद हम माइनस कर देते हैं यहाँ पे डेप्रीशिएशन, ये भी तो खर्चा ही है सर। डेप्रीशिएशन क्या लगने वाला है सर? डेप्रीशिएशन लगेगा दस हजार रुपए। Now we will get EBIT, EBIT. Sir EBIT क्या है? बीस हजार। इसके बाद सर इंटरेस्ट वगैरह है नहीं, मान लो इंटरेस्ट मैं मान लेता हूं है नहीं, इंटरेस्ट को हटा देते हैं यहां से जीरो, तो रिजल्ट इज ईबीटी, और ये आ गया बीस हजार रुपए। सर इंटरेस्ट के बाद हम माइनस करेंगे टैक्स, और सर टैक्स कितने का है? फिफ्टी परसेंट यानी दस हजार। देन हमारे पास आ गया ई ए टी, और ई ए टी is ten thousand. पहले तो आप ये बताइए समझ में आया या नहीं आया ये? पहले हम इसकी बात करते हैं, समझ में आया या नहीं आया, फिर हम आगे बात करेंगे। इसी को आगे बढ़ा देते हैं, और करवाते करवाते मेरे माइंड में एक आइडिया आया कि क्यों ना इसी के अंदर ऐड करके कंपेयर कर दिया जाए और ऊपर की हेडिंग थोड़ी बदल दिया जाए, प्रॉफिट एंड कैश इनफ्लो। देखिए मैं कैश फ्लो नहीं बोल रहा, मैं इनफ्लो बोल रहा हूं। कैश फ्लो का मतलब तो होता है इन और आउट दोनों से। हम पहले इनफ्लो निकालना सीख रहे हैं, ठीक है। तो सर ये है हमारा प्रॉफिट। किसी को डाउट प्रॉफिट में है तो बता दीजिए, कोई सवाल पूछना हो प्रॉफिट में तो पूछ लीजिए आप। है किसी को डाउट? क्लियर है। अब इसके बाद हम बात करते हैं प्रॉफिट में सर डाउट नहीं है, अब निकाल लेते हैं हम इनफ्लो। इनफ्लो में सर सेल से पैसा कितना आया? एक लाख। कोई डाउट दिक्कत नहीं है सर, एक लाख ही आया है। वेरिएबल कॉस्ट थोड़ी ना बदल जाएगा, ये भी इतना, ये भी हमारे पॉकेट से गया होगा या नहीं गया होगा? गया होगा डेफिनेटली, ये हमारे पॉकेट से गया होगा। अगर ये हमारे पॉकेट से चला गया है तो फिक्स कॉस्ट हमारे पॉकेट से गया होगा या नहीं गया होगा? गया होगा सर दस हजार। डेप्रीशिएशन हमारे पॉकेट से गया होगा या नहीं गया होगा? नहीं गया होगा। कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर नहीं गया होगा, सही भी बोल रहे हैं। इसका मतलब सर हमारा प्रॉफिट निकल के आया, मतलब इनफ्लो आया तीस हजार। एग्री? सही चल रहे हैं हम। इसके बाद सर यहां पे इंटरेस्ट तो है नहीं, इंटरेस्ट जीरो। अब इसके बाद क्या आया?
तीस हजार। अब टैक्स लगेगा, टैक्स कितना लगेगा? अगर मैं यहाँ टैक्स पंद्रह हजार रुपए लगाऊंगा ना, इनकम टैक्स वाले नोटिस भेज देंगे मुझे। क्यों नोटिस भेजेंगे बताओ? इनकम टैक्स वाले क्यों नोटिस भेजेंगे? हाँ, दस दिया है? नहीं नहीं, मैं तो ये इनफ्लो के हिसाब से मैं टैक्स को भी कंसीडर कर रहा हूं। तो अगर मैं दिखाऊं पंद्रह हजार तो इनकम टैक्स वाले बोलेंगे गलत, ये आपने प्रॉफिट गलत निकाला है, इनफ्लो है तो क्या हुआ, ये गलत है प्रॉफिट आपका तीस हजार, प्रॉफिट तो आपका होना कितना चाहिए बीस हजार। इसलिए, सिर्फ इसलिए अगर इनकम टैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो डेप्रीशिएशन नो फ्लो आइटम है, उसमें पैसा नहीं जाता, एग्री करता हूं मैं, लेकिन टैक्स निकालने के लिए, सही करने के लिए तो हमें माइनस करना पड़ेगा सर। यानी क्या आ गया बीस हजार, ये जीरो और ये बीस, पहले यहां तक एग्री कर रहे हैं। लेकिन सर आप सभी के मन में एक क्वेश्चन बहुत तेजी से घूम रहा होगा, सर ये डेप्रीशिएशन तो नॉन फ्लो है तो फिर क्यों कर रहे हो? इसका एक समस्या है, पहले हम जैसे ही दस हजार माइनस करेंगे तो आप बोलोगे सर सरकार को कोई प्रॉब्लम नहीं है, दस हजार है। अब बाद में हम क्या करेंगे पता है, हम थोड़ा सा चला के दिखा के ऐड कर देंगे हम डेप्रीशिएशन। इसी से प्रॉब्लम था ना आपको, दस हजार क्यों माइनस कर रहे हो, तो यानी सर प्रॉफिट है दस हजार और इनफ्लो है टोटल। देखिए अब सरकार की भी बातें मान ली हमने, सरकार की भी कोई नाराजगी नहीं और हमारी भी कोई नाराजगी नहीं कि नो फ्लो वाले आइटम क्यों माइनस किया। समझ में आई बात आपको? तो that is a inflow. तो मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला सर कि हमारा प्रॉफिट कभी भी इनफ्लो के बराबर नहीं होता, तो चेक कर लीजिए सब कुछ तो सेम ही रखा था, हमारा प्रॉफिट क्या इनफ्लो के बराबर है या नहीं है? ईबीआईटी पे टैक्स देना होता है, काफी बच्चे कह रहे हैं डेप्रीशिएशन नहीं लगेगा, ठीक है, नो डाउट। अभी तक बताइए जो मैंने करा है सामने आपके सामने, किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं तो आगे चले। अभी तक किसी को डाउट है क्या? समझ में आ रहा है सब कुछ बिल्कुल सिंपल सिंपल क्लियर है? ठीक है। यानी सर मुद्दे की बात हमारा क्या है, सीखना क्या है हमें? हमें सीखना इनफ्लो है, हमें ये बिल्कुल भी नहीं सीखना। प्रॉफिट का मतलब नहीं है, हम जो भी टेक्निक का डिसीजन लेंगे ना वो इनफ्लो के बेसिस पे लेंगे, प्रॉफिट के बेसिस पे नहीं लेंगे। ठीक है। इस चैप्टर में सिर्फ मैंने पहले नहीं बताया कि क्या-क्या सीखेंगे, मैं सीधा मैं क्वेश्चन, बाकी मैं सभी चैप्टर में क्या करता हूं, पहले हमारे इस चैप्टर में ये, ये टॉपिक है, इसमें नहीं बताया, ओरली मैं अगर पूछता है कोई तो मैं बोल देता हूँ सर इसमें हम सीखेंगे पे बैक पीरियड सीखेंगे, एनपीवी सीखेंगे, इसके अंदर आईआरआर सीखेंगे, इसके अंदर एआरआर सीखेंगे, हम कुछ टेक्निक्स के नाम बता रहा हूँ, ये सीखने वाले हैं। धीरे धीरे चलने दो, फिर अलग से जब हमारा थोड़ा बेसिक सा कॉन्सेप्ट हो जाएगा फिर मैं बता दूंगा क्या क्या सीखने वाले हैं, ठीक है, दो से तीन क्लास बाद। अब हम आउटफ्लो सीखेंगे। इनफ्लो हर कोई सीख गया, इनफ्लो निकाल सकते हैं। हाँ, एक क्वेश्चन हो सकता है कि अगर हमारा टैक्स ना हो ना, अगर टैक्स ना हो तो फिर दोबारा डेप ऐड करने की आवश्यकता नहीं है, पहले ही हम डेप को छोड़ देंगे। सिर्फ टैक्स होगा तभी वापस डेप ऐड होता है ऊपर, ताकि नेट प्रॉफिट एक्चुअल निकल पाए टैक्स के लिए। सर इस टैक्स का क्या पंगा है, क्योंकि टैक्स में हमारा पैसा क्या जा रहा है, जा रहा है ना आउटफ्लो, तो इस वजह से हमारा टोटल जो इनफ्लो रहा होगा वो बीस हजार रहा होगा। अब हम सीखते हैं सर आउटफ्लो। आउटफ्लो क्या होता है? आउटफ्लो का मतलब जो पैसा आप देखो, आउटफ्लो अगर आप बोलोगे ना तो कुछ बच्चे ये भी कह सकते हैं sir that is outflow, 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 और ये सब भी तो आउटफ्लो है। मैं यहाँ पे आउटफ्लो जब भी बात करूंगा ना तो आउटफ्लो में मुद्दे की बात है कि मशीन को खरीदने में, परचेज करने में जो आपके पॉकेट से गया है पैसा, उसको आउटफ्लो बोलेंगे, यहाँ पे कंसीडर जो करेंगे। तो आउटफ्लो की अगर मैं बात करूं तो आउटफ्लो में क्या है हमारा, मशीनरी, मशीनरी परचेज। आपने मान लेते हैं कि पांच लाख रुपए का मशीनरी खरीदा, खरीदने के साथ साथ इस पे एक और खर्चा जुड़ता है, इंस्टॉलेशन चार्ज। इंस्टॉलेशन चार्ज जो इसमें जोड़ दिया जाता है, मान लेते हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। इसमें से इंस्टॉलेशन चार्ज के बाद कुछ खर्चे, कुछ चीजें माइनस हो सकता है। पहले तो हालांकि अभी यहीं देखते हैं, उसके हम बाद में धीरे धीरे जैसे जैसे आएगा। यानी मैं अगर पूछूं ना तो आउटफ्लो मेरे जेब से मशीनरी के ऊपर कितना जाएगा, पांच लाख पचास हजार। इसको हम मशीनरी को ना आज के बाद एक नए नाम से बोलेंगे, इसको एक और नाम देंगे टर्मिनल। इसको हम टर्मिनल भी बोलेंगे। अगर मैं पूछूं टर्मिनल फ्लो बताओ तो आप समझ जाना कि मशीनरी को खरीदने में कितना पैसा जा रहा है या आउटफ्लो जा रहा है वो कितना है। इसे एक और नाम क्या दिया हमने, टर्मिनल दिया। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि मशीनरी से या टोटल हमारा इनफ्लो और आउटफ्लो कितना आया, तो जवाब है सर आउटफ्लो तो पांच पचास है आपका और इनफ्लो कितना आ गया यहाँ पे बीस हजार। दोनों चीजें मैंने सिंपल सिंपल तरीके से निकालना सिखा दिया। यहां तक किसी को डाउट? कुछ वर्ड जो मैंने यहां बोला टर्मिनल आपको याद रखना है।
निकिता का फिर तो प्रॉफिट, प्रॉफिट और इनफ्लो तब भी सेम नहीं होगा, डेप्रीशिएशन तो माइनस होके रहेगा, नहीं होगा सेम। डेप्रीशिएशन वाला एक बार फिर से रिपीट कर दें, बच्चे कह रहे हैं मैंने कुछ बोला था पीछे, मैंने ये कहा था कि सपोज करो टैक्स नहीं होता ना, तो मैं यहाँ डेप्रीशिएशन माइनस नहीं करता क्योंकि ये इनफ्लो वाला आइटम नहीं है, तो मेरा तीस हजार रुपये ही इनफ्लो बन जाता, दैट्स इट। मैंने डेप्रीशिएशन माइनस इसलिए करा ताकि हमारा प्रॉफिट एक्चुअल आ पाए और उस पर टैक्स एक्चुअल दे पाए, फिर डेप्रीशिएशन बाद में मैंने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। बच्चे कह रहे हैं सर अगर टैक्स नहीं हुआ तो, तो दोनों सेम आएगा हमारा, नहीं आ सकता। देखो आपका टैक्स नहीं हुआ तो ये तो रहेगा एक लाख, ये रहेगा साठ हजार, ये रहेगा दस हजार, डेप माइनस ही नहीं करेंगे तो कितने बचे हमारे पास, तीस हजार। इसके बाद कोई चीज माइनस होने वाला ही नहीं है, तो ये कितना आ गया हमारा तीस हजार। और यहाँ पे कितना रहने वाला है, चाहे हमारा टैक्स हो चाहे ना हो, प्रॉफिट तो बीस ही रहेगा हमारा, ठीक है ना। तो दोनों में क्या आ गया हमारा, चेंजेस आ गया। हाँ ये जरूर कह सकता हूं कि ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि ऑलवेज नॉट इक्वल टू रहता है, कई बार इक्वल टू हो सकता है। जब डैप नहीं होगा ना तो इक्वल टू रहेगा, जब डैप नहीं रहेगा तो इक्वल टू रहेगा, ठीक है। चलिए इस पे एक छोटा सा हम क्वेश्चन लेते हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन, फिर हम आगे देखते हैं। एक क्वेश्चन है आपके सामने, एक छोटा सा एकदम सा क्वेश्चन। चलिए ठीक है, क्वेश्चन में क्या बोलता है पढ़ लेते हैं। From the following information find out initial and subsequent And terminal cash flow, मतलब टर्मिनल कैश फ्लो का मतलब क्या पूछ रहा है बताओ? मतलब जो मशीनरी वगैरह से गया है टोटल, आउटफ्लो नहीं, टर्मिनल फ्लो का मतलब आउटफ्लो नहीं, जो मशीनरी से जा रहा है उसको हम बोल रहे हैं, ठीक है ना। और इनिशियल फ्लो बताना है आपको। क्वेश्चन में कहता है सर हमने एक मशीनरी खरीदा है जिसकी कीमत पांच लाख पच्चीस हजार है और जिसका वेरिएबल कॉस्ट है सोलह रुपए। एक वेरिएबल कॉस्ट है सोलह रुपए और साल, आ, साल्वेज वैल्यू जो है वो है तीस हजार, लाइफ है फाइव ईयर, ठीक है। यानी मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा सिंप्लिसिटी में आपके लिए लिख देता हूं। सर हमारे पास मशीनरी है, मशीनरी कितने का है? पांच लाख पच्चीस हजार। कुछ टेबुलर फॉर्म में लिखते हैं ना तो ज्यादा समझ में आता है। इसके बाद वेरिएबल कॉस्ट कह दिया क्वेश्चन ने, वीसी सोलह रुपए का है। इसके बाद कह दिया साल्वेज वैल्यू। सर ये क्या होता है? ये स्क्रैप होता है, स्क्रैप वैल्यू को कहते हैं। कह रहा है thirty thousand at a life हो गया सर, लाइफ हो गया हमारा five year. Installation cost, installation cost है हमारा पांच हजार एंड टैक्स लगेगा इनकम के ऊपर थर्टी परसेंट और एक्सपेक्टेड सेल्स जो होगा ना हमारा वो यूनिट के टर्म में बता दिया इसने कि सर दस हजार यूनिट तो हम बेच पाएंगे एनुअली हर साल, और जो दस हजार यूनिट बेचेंगे सेलिंग प्राइस जो रहेगा इसका फोर्टी रुपीज। तो सबसे पहले हम ना अलग अलग करते हैं, एक तो इनफ्लो निकाल लेते हैं, इनफ्लो निकालने के बाद फिर हम मशीनरी का आउटफ्लो भी जान जाएंगे कि कितना लग रहा है, ठीक है ना। एक इनफ्लो निकालेंगे फिर मशीनरी का आउटफ्लो भी। इनफ्लो निकालने के लिए जो टेबलर मैंने पहले बनाया था वही मैं बना देता हूं आपके लिए ताकि इजीली समझ में आ जाए आपको। चलिए मैं यहां पे पहले सिखा रहा हूं इनफ्लो, टर्मिनल से कितना पैसा आएगा। सबसे पहले क्या लेंगे हम सर, सेल्स लो आप, और सेल्स की मैं बात करूं तो सेल्स है हमारा दस हजार यूनिट, क्वेश्चन कह रहा है देखो दस हजार यूनिट है क्वेश्चन कह रहा है, और एक यूनिट चालीस का, तो सेल्स से पैसा कितना आएगा चार लाख रुपए, समझे? माइनस वेरिएबल कॉस्ट कर दें, वीसी कितना है सर? दस हजार, और गुना में हमारा एक यूनिट वेरिएबल में सिक्सटीन का है तो एक लाख साठ हजार। माइनस फिक्स कॉस्ट तो नहीं है, लेकिन यहां से डेप्रीशिएशन जरूर निकाला जा सकता है। सर डेप्रीशिएशन के कितने फॉर्मूले होते हैं मशीनरी पे डेप्रीशिएशन निकालने का, ये बात जान लीजिए आप, क्योंकि काफी पुरानी चीजें रहती है तो बच्चे भूल जाते हैं कि डेप्रीशिएशन ऐसे भी निकाला जाता है क्या। अगर डेप्रीशिएशन की बात करें तो दो तरीके से डेप्रीशिएशन आपको दिया हुआ हो सकता है। हो सकता है आपको क्वेश्चन में परसेंटेज दे दे और हो सकता है आपको परसेंटेज नहीं दे, बट ऑब्वियस सी बात है ये आपको आता होगा, लेकिन फिर भी मैं लिख रहा हूं। हो सकता है आपको डेप्रीशिएशन का परसेंटेज दे दे और हो सकता है डेप्रीशिएशन का परसेंटेज ना दे। अगर परसेंटेज देगा तब क्वेश्चन मार्क आएगा कि सर कौन से मेथड से लगाना है, या तो डब्ल्यू डी वी से लगाएंगे या फिर S L M, depend on situation. समझ रहे हो बात? ऐसा ही होता है ना। अगर हमें परसेंटेज मिल जाता है तो हम पूछते हैं सर ये तो बता दो कि किस हिसाब से लगाना है, एसएलएम या फिर डब्ल्यूडीवी। एसएलएम होगा तो एसएलएम से लगा देना, डब्ल्यूडीवी होगा तो डब्ल्यूडीवी से लगा देना। एसएलएम और डब्ल्यूडीवी में क्या फर्क है आपने बहुत बार पहले पढ़ा हुआ है। एसएलएम का मतलब जो एक बार डेप्रीशिएशन लग जाता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेम रहता है, वो चेंजेस नहीं होता। डब्ल्यूडीवी में क्या होता है, हर बार वो न्यू आता है, ठीक है। अगर परसेंटेज नहीं दे रखा होगा तो हमें एक सिंपल सा फॉर्मूला बोल लो, या हमने कई बार इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा हुआ है, डेप्रीशिएशन is equal to होता है cost plus installation cost plus installation cost, और मैं इसको नीचे लेके आता हूं थोड़ा, चलिए, installation cost minus scrap divided by useful life. Sir ये डेप्रीशिएशन निकल के आएगा आपका, अगर रेट नहीं पता हो तो। सर डेप्रीशिएशन पे इतना दिमाग क्यों खर्च कर रहे हैं? क्योंकि आपको यहाँ डेप्रीशिएशन माइनस करोगे तभी आप सही मायने में टैक्स लगा पाओगे। अगर बिना डेप्रीशिएशन माइनस करे आपने टैक्स लगाया, गलत है। प्रॉफिट कब सही निकलेगा? जब तक सारे खर्चे माइनस ना कर दो, चाहे कोई भी खर्चा हो, ठीक है ना। तो सर यहाँ पे यूजफुल लाइफ, और सर ये मेथड भी एसएलएम ही है, ये मेथड भी हमारा एसएलएम ही है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये मेथड भी हमारा एसएलएम है।
तो यहाँ वाले क्वेश्चन को देख के आपको समझ में आ जाना चाहिए कि सर कौन से वाला तरीका होगा, क्योंकि पूरे क्वेश्चन में दूर दूर तक परसेंटेज तो है नहीं। तो हम यही वाला लगाएंगे डेप्रीशिएशन जो यहाँ लिख रखा है। तो चलिए सर डेप्रीशिएशन निकाल लें यहाँ पे। तो डेप्रीशिएशन इज इक्वल टू, पहले बोलता है सर कॉस्ट ढूंढो, तो कॉस्ट कितने का है, पांच लाख पच्चीस हजार। सर कॉस्ट क्या होता है, जितने का खरीदा है। फिर बोलो प्लस इंस्टॉलेशन चार्ज, क्या इंस्टॉलेशन कराया है, जी कराया है। फिर कहता है माइनस करो स्क्रैप, क्या कोई स्क्रैप या साल्वेज वैल्यू है, है सर, माइनस तीस हजार। फिर डिवाइड कर दो इसका लाइफ, लाइफ बता रहा है, बिल्कुल बता रहा है, तो ये तीस माइनस हो जाएगा, तो एक लाख रुपए का यहाँ पे डेप निकल के आ गया हमारा। एग्री। अब हम यहाँ पे डेप्रीशिएशन लिख सकते हैं, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं डेप्रीशिएशन को डीईपी। ये आ गया सर एक लाख। अगर एक लाख रुपए का डेप आ गया तो हमारा आ जाएगा ईबीआईटी बोल लो या प्रॉफिट बोल लो, इसे प्रॉफिट बिफोर टैक्स बोल लो, क्योंकि इसमें ना इंटरेस्ट वाला रोल ही नहीं रहने वाला सर। इसे मैं बोल देता हूं ईबीटी, इंटरेस्ट है ही नहीं तो क्या करें। तो दो साठ माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक चालीस। समझे बात, क्या आ गया। अब इसमें से क्या माइनस करें हम, टैक्स। टैक्स बोलता है पचास परसेंट तो सत्तर हजार, अच्छा तीस परसेंट है तो बयालीस हजार। तो तीस परसेंट अगर बोल रहे हो तो तीस परसेंट यानी बयालीस हजार। बताइए माइनस करके क्या आ गया, नाइन्टी। हम क्या निकाल रहे हैं सर, हम निकाल रहे हैं यहां पे इनफ्लो, हम निकाल रहे हैं यहां पे इनफ्लो निकाल रहे हैं, इनफ्लो निकाल रहे हैं। क्या ये इनफ्लो है? ये तो अर्निंग आफ्टर टैक्स हो गया। क्या इसे इनफ्लो बोलेंगे या कोई और काम करना है बताओ? दिखा भी देते हैं, अभी आपने इनफ्लो निकाल के दिखाया था। इनफ्लो देखिए कैसे निकाला था मैंने। क्या टैक्स माइनस करने के बाद ही काम खत्म या कुछ और एक्टिविटी किया था? किया था। क्या एक्टिविटी किया था? डेप्रीशिएशन ऐड किया था। तो यहां पे चेक करिए क्या डेप्रीशिएशन है या नहीं है। सर है। तो हमारा इनफ्लो कैसे निकलेगा, इसमें ऐड कर देंगे क्या हम डेप्रीशिएशन जो कि है एक लाख, और सर इनफ्लो आ गया वन नाइनटी। किसी को दिक्कत इनफ्लो ऐड डेप्रीशिएशन? काफी बच्चों ने जवाब दे दिया सर ऐड करो आप, सिंपल सी बात है, डेप्रीशिएशन को ऐड करो। यहां तक किसी को डाउट है तो बताइए।
नो, यहां तक बच्चों ने बोला सर हमें कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे चलते हैं कहानी को लेके और आगे। सर कहानी को क्या क्वेश्चन ने बोला था, आप initial out initial out find करिए, इनिशियली क्या है, आप सब्सिक्वेंट बताइए क्या है। तो सबसे पहले सब्सिक्वेंट का मतलब क्या होता है, एक काम अभी कर लिया उसके बाद वाले काम को क्या बोलते हैं हम, सब्सिक्वेंट। सब्सिक्वेंट का मतलब होता है फिर उसके बाद, यही होता है। इसके बाद आप टर्मिनल कैश फ्लो बताइए, ठीक है ना, टर्मिनल कैश फ्लो। तीन बातें पूछी है जिसमें से हमने एक का जवाब दिया है सिर्फ इसका। इनिशियल का मतलब क्या होता है, मैं बोलता हूं इनिशियली पहले आप ये काम कर लो, इनिशियली पहले ये काम करो, मतलब बिल्कुल स्टार्टिंग में क्या हुआ वो बताइए। तो जब ये क्वेश्चन देख रहे हो तो सबसे स्टार्टिंग में क्या हमने सेल करा होगा या स्टार्टिंग में मशीनरी खरीदा होगा, मशीनरी परचेज किया होगा ना। तो इनिशियल का मतलब ये जानना चाहता है कि मशीनरी पे आपका कितना खर्चा हुआ है, यानी कह सकते हो टर्मिनल का आउटफ्लो, कह सकते हो टर्मिनल का कितना फ्लो है, यानी मशीनरी से। तो क्वेश्चन नंबर वन का जवाब मैं यहां लिख देता हूं, ये क्वेश्चन नंबर वन है, ये क्वेश्चन नंबर टू है और क्वेश्चन नंबर थ्री है। ये सर यहां तीन जवाब देना है आपने। क्वेश्चन नंबर टू का तो मैं दे चुका हूं जवाब, ये क्वेश्चन नंबर टू का जवाब है सब्सिक्वेंट एनुअल। वन की बात करते हैं तो वन का जवाब क्या होगा सर, वन का देखिए यहां पे, वन का यहां देखिए आपका आउटफ्लो या इनिशियल आउटफ्लो कह लो या फिर टर्मिनल आउटफ्लो कह लो। सर सबसे पहले परचेज किया मशीनरी आपने, मशीनरी आपने खरीदा कितने का, पांच लाख, और इसके अंदर प्लस कर दिया इंस्टॉलेशन चार्ज।
कितने रुपए सर? पांच हजार। तो आपका आउटफ्लो आ गया पांच लाख। क्वेश्चन नंबर वन का जवाब ये है, क्वेश्चन नंबर वन का जवाब ये है पांच लाख दस हजार। अब क्वेश्चन नंबर तीन बचता है। तो सर तीन का मतलब है कि कैश फ्लो कितना होगा, यहां से तो आउटफ्लो हो गया हमारा। अब पांचवें साल में, पांचवें साल में हमारे पास एक पैसा और आएगा जिसको हमने यहां नहीं दिखाया है। पांचवें साल में आपके मशीनरी से पैसा आने वाला है। अगर आप मुझसे बोलते हो ना सर ये एक लाख अट्ठानवे हजार पहले साल में आपकी इनकम होगी, फर्स्ट ईयर में आपकी इनकम होगी वन नाइनटी एट। सर दूसरे साल में भी आपके पास आएगा वन नाइनटी एट, मैंने इनकम बोल दिया। तीसरे साल में भी आपके पास आएगा वन नाइनटी एट, क्योंकि एनुअल सेल से तो हर साल ही आएगा। चौथे साल में भी कितना आएगा वन नाइनटी एट। पांचवें साल में भी सर कितना आएगा वन नाइनटी एट, लेकिन प्लस और कुछ भी आएगा। क्या आएगा? क्योंकि पांचवें साल मशीनरी को भी बेच के आएंगे, है ना, तो वो पैसे, तो पांचवें साल में वन नाइनटी एट प्लस में तीस हजार रुपए स्क्रैप वाला आएगा, तो पांचवें साल में थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। समझ पा रहे हो बात मैं क्या बता रहा हूं? तो सेम अगर मैं आपका टर्मिनल का इनफ्लो पूछूं, मैं टर्मिनल का, तो इसका मतलब होगा आपका जो स्क्रैप से, स्क्रैप से सेल हुआ है, तो इसका मतलब सिर्फ तीस हजार। ये आंसर है तीसरे का। ये आंसर किसका है हमारा? तीसरे का। आ, श्वेता का कहना है सर बट तीस परसेंट से किया है। अच्छा यहां मैंने कहा पचास लिखा है, तीस, okay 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 ठीक है, हाँ वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया क्योंकि पहले मैंने पचास ले लिया था, पुराने एग्जाम्पल में पचास चल रहा था तो वही मेरे दिमाग में था, अभी फिर पचास लिख रहा हूं, बताओ तीस लिखना है, ठीक है, ये तीस ही है, ठीक है, वो पचास बाय मिस्टेक लिख दिया। थर्ड समझ में नहीं आया, थर्ड में पूछा है कि बताइए टर्मिनल से कैश फ्लो कितना होगा। जब कभी भी फ्लो पूछे ना तो आप सिंपल सा ध्यान रखना कि कितना पैसा आएगा। तो टर्मिनल का मतलब क्या बताया, एसेट्स। एसेट से कितना पैसा आएगा, तो एसेट से पैसा आने की बात है, तो लास्ट में जब बेचेंगे हम पांचवें साल में तो सिर्फ और सिर्फ कितना मिलने वाला है हमें, तीस हजार। यही जवाब देना था आपको। बताइए कोई डाउट, कोई समस्या, कोई डाउट? फिर अगले क्वेश्चन पे चलेंगे नहीं तो हम।
हम्म हम्म, हम्म। बंद कर दो इसको।